गैबरियाल को तो अब तक यहां होना चाहिए था या अमीर मुख्बिर ने पैगाम भेजा है गैबरियाल से कोई पूरी सरार शक्स मिलने आया है उसके चारे पर नकाब है कौन है वो यकीनल वो ही गद्दार है चलो तुम पागल हो गए हो क्या ये कैसे मुम्किन है तुम शिजादे हो अपनी रियासत की कौन कौन से रास्ते अंदर जाते हैं कौन से रास्ते बाहर आते हैं मालूम होगा ना तुमे लेकिन तुम नहीं माने तो खुद ही करना पड़ेगा जो कुछ होगा उसकी जिम्मेदारी आइद होगी हम सब पर सुल्तान नूरुद्दीन को शक है कि वो गद्दार महल में ही है तुम्हारा वहां हमला करना मुझे खातरे में डाल देगा तो तुम्हें इस खातरे से जान चुड़ानी चाहिए ना सुल्तान नूरुद्दीन को गदल कर दो और सलाहुद्दीन को माट डालूँगा मैं और इस तरह ताच और तख्त तुम्हारे हो जाएंगे हम अगर पहले विक्टॉरिया और बादशाह उस्ताद को मेरे हवाले करना है सलाहुद्दीन की मौजूद्दी में नमुकिन है वहां कैसे जाओंगा देख लेंगे वो मामला उसे वहां से कैसे हटाना है मालूम है मुझे विक्टॉरिया और बादशाह उस्ताद को बचाने के बाद तुम है मुझ से और मेरे बेटे से हामिशा दूर रहना है अच्छी तेरा समझ गए नसरुद्दीन उसके बाद तो जरूरत ही नहीं रहेगी मुझे तुम्हारी लेकिन तुमने अगर कल तकोने वहां से ना भकाया सिर्फ मैं ही नहीं तुम बाप बेटे तुम तोनो भी पुक्तो के